Friends, आज का हमारा ये Part 2 लाया जा रहा है, दो कोणों के योग एवं त्रिकोणमितीय फलनों के फलन, है ना, ये, ये कोणों के योग एवं अंतर के त्रिकोणमितीय फलन का ये Part 2 वीडियो बनाया जा रहा है। इसमें हम इसके important question के जो हमारे क्वेश्चन रह गए थे, बेसिक टू एडवांस ये है, ठीक है। और यहाँ पर हम बहुत important question लेकर आए हैं, ठीक है। यहाँ पर देख लीजिए आप लोग, यहाँ पर देखिए साइन 15 की वैल्यू इतना हमारे पास एक्स है और बाई बराबर हमारे पास साइन 25 है। Then हमें साइन 45 यानी कि साइन सॉरी साइन 40 की वैल्यू को बताना है। भाई देखिए यहाँ पर मैं आपको क्वेश्चन बता चुका हूँ, 40 का मतलब हो गया 15 प्लस 25, ठीक है। देखिए साइन ए प्लस बी का फार्मूला क्या होता है, sine into cos B plus cos A into sine B. तो मैंने वही पुट कर दिया। साइन ए मतलब एक्स की वैल्यू यहाँ पर क्या है भाई डियर फ्रेंड्स, जो हमारे पास साइन 15 है उसकी वैल्यू यानी कि एक्स है और कॉज 25 की वैल्यू वाई है। तो इस तरीके से x into under root one minus y square plus y into under root one minus x square. देखते हैं यहाँ पर कौन सा ऑप्शन सेटिस्फाई कर रहा है, x into under root one minus y square है ना, y into under root one minus s square, ठीक है। इस तरीके से यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी आप देख सकते हो सेटिस्फाई कर रहा है। तो इस तरीके से my dear friends यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अच्छा, क्विक रिवीजन के तौर पर आपने इसे देखा है, ठीक है। आप इसे सॉल्व भी कर सकते हो, इसमें कोई इशूज़ नहीं है। कॉज ए की वैल्यू एक बटा सात है, कॉज बी की वैल्यू तेरह बटे के चौदह है। Then ए माइनस बी की वैल्यू बताइए कॉज, ठीक है। ये क्वेश्चन हमारे पास 2012 पॉलिटेक्निक में आया हुआ था। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, एक बटा दो। कैसे होगा आइए समझते हैं थोड़ा सा। भाई देखिए सबसे पहले हमारे पास जो कॉज ए की वैल्यू है आपको पता है एक बटे सात, कॉज बी की वैल्यू क्वेश्चन में हमारे पास गिवन है। तो बच्चों में साइन ए की वैल्यू कैसे निकालेंगे हम लोग, क्योंकि मैंने आपको फॉर्मूला बताया है साइन ए बराबर अंडर रूट के अंदर one minus cos square A, तो वही फार्मूला हमें पुट कर देंगे। Then हमारे पास हो जाएगा one minus cos square A, cos square A मतलब हो गया आपका वन अपॉन सात का वर्ग हो गया उनचास, ठीक है। तो उनचास को जब ऐसा फैक्टराइज करोगे अंडर रूट के अंदर अड़तालीस डिवाइडेड बाई सेवन, ठीक है। इस तरीके से यहाँ पर ये निकल के आ जाएगा। अब बात करें साइन बी की, तो बी की इस तरीके से आ जाएगा अंडर रूट के अंदर सत्ताईस डिवाइडेड बाई फोर्टी, ठीक है। इस तरीके से हमारा ये निकल के आ जाएगा। और हमें वैल्यू चाहिए कॉज ए माइनस बी की, तो फ्रेंड्स आपको फार्मूला पता ही है कॉज ए माइनस बी का फार्मूला होता है cos into cos B plus sine into sine B. तो बच्चों मैंने सारी वैल्यू यहाँ पर जो मैंने अभी निकाली थी, कॉज ए की value one upon seven, cos B की वैल्यू तेरह बटे के चौदह प्लस और इसकी वैल्यू होता है कॉस साइन ए की वैल्यू क्वेश्चन में गिवन है अंडर रूट के अंदर अड़तालीस बटे सेवन इंटू में अंडर के अंदर सत्ताईस बटे चौदह। तो फ्रेंड्स मैं यहाँ पर इसको सॉल्व करता हूँ तो सात दूनी के चौदह, यानी कि सात गुणे के चौदह हमारा ये एलसीएम हो जाएगा, ठीक है। और ऊपर आपको सॉल्व करना होगा, ठीक है। इसको मैं जब गुणा करूँगा तो तेरह प्लस हाँ चार तिया के बारह, बारह तिया के छत्तीस, तो छत्तीस और ये आपका हो गया छत्तीस तेरह आपका उनचास, उनचास कम उनचास, उनचास दूनी के सात सात सत्ते उनचास, ठीक है। तो सात बटे के चौदह और सात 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 कम सात, सात दूनी के चौदह, एक बटे दो यहाँ पर राइट आंसर आ जाएगा। इस तरीके से मैंने इसको बता दिया। और मैंने आपको वही बताया था कि इस प्रकार के क्वेश्चनों को आप देखते ही करोगे। अगर आपने इसके पहले के पार्ट देखे हैं तो आप इस क्वेश्चन को बिल्कुल देखते ही कर दोगे, क्योंकि मैंने बताया था ऐसे क्वेश्चन को आप देखते ही कर दोगे। मैंने बताया था इसका साइन और साइन जो इसका वो हमारे पास उल्टा होना चाहिए, फिर यहाँ पर कॉज है, कॉज का हमारे पास विपरीत होना चाहिए। देन मैं क्या करूँगा, इन क्वेश्चनों को देखते ही हल करूँगा, इसका राइट आंसर भाई दो हो जाएगा। कैसे? आपको जो नीचे की कंडीशन नब्बे माइनस चौंसठ करना है, साइन नब्बे माइनस छब्बीस डिग्री, क्योंकि नब्बे में से छब्बीस घटाओगे, इसी प्रकार की नीचे वाली कंडीशन को चेंज करेंगे। इस तरीके से देख लीजिए, थोड़ा सा वेट नहीं हो रहा तो यहाँ पर मैं बता देता हूँ थोड़ा सा। देखो साइन चाहे तो ऊपर वाली कंडीशन को चेंज कर लीजिए, चाहे नीचे वाली को, और नीचे से हल भी कर सकते हैं, ऊपर से हल कर सकते हैं। इन्होंने ऊपर वाले से किया है, इन्होंने क्या किया है, साइन नब्बे माइनस चौंसठ को किया है, तो नब्बे माइनस चौंसठ बराबर साइक साइक नब्बे माइनस, वैसे भी कर सकते हो, इसमें कोई इशूज़ नहीं है, ऐसे भी आप कर सकते हो, या फिर चाहो तो मैंने जो बताया था तरीका उस तरीके से भी कर सकते हो, क्योंकि हमें कंडीशन बनाना आना चाहिए, ठीक है। तो हमारे पास हो जाएगा साइन नब्बे माइनस चौंसठ अपॉन में सेक फोर सिक्सटी फोर, ठीक है ना। तो आप लोग इसको इस तरीके से कर सकते हो, इसमें कोई इशूज़ नहीं है। प्लस का रहेगा कॉज नब्बे माइनस चौंसठ डिवाइडेड बाई कोसेक चौंसठ, ठीक है। इस तरीके से हो जाएगा कॉस चौंसठ बटे में सेक चौंसठ प्लस साइन चौंसठ बटे में कोसेक चौंसठ, दोनों वैल्यू निकल के आ गई। चाहो तो आप इसका क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर सकते हो, कोई इसमें कोई इशूज़ नहीं है। देन हम क्रॉस मल्टीप्लिकेशन भी कर सकते हैं, या फिर चाहें तो डायरेक्टली इसको सॉल्व करेंगे। देन हमारे पास निकल के क्या आ जाएगा, sine square sorry cos square चौंसठ प्लस साइन स्क्वायर चौंसठ, भाई इसका आंसर क्या हो जाएगा, वन निकल के आ जाएगा। तो इस प्रकार से आपको ज़्यादा डेडिकेशन से नहीं होना है। मैंने आपको क्या बताया था, इसका विपरीत हो, देन आप इसको दो आंसर लगाओगे। सॉरी यहाँ पर गलत हो गया थोड़ा सा, इसका विपरीत हमारे पास नहीं दिया। बच्चे क्या करते हैं, इसमें बहुत बड़ी मिस्टेक कर दी, जैसे कि हमने अभी कर दी थी थोड़ी सी देर पहले। हमने देखा क्या, हमने देखा यार छब्बीस तो साइन का विपरीत होना चाहिए, कोसेक अगर यहाँ पर होता देन इसका आंसर दो होता। कॉज और कॉज का विपरीत क्या है भाई, सेक।
तो इसका आंसर दो होता। बट बच्चों ऐसा है नहीं, तो इसका आंसर दो नहीं होगा, इसका आंसर वन होगा। कैसे होगा मैंने एक्सप्लेन यहाँ पर कर दिया है, आपको समझ में आ गया होगा। ये पुनः बता देते हैं आप लोगों की डिमांड पर ही बता बता देते हैं। भाई देखिए आपको करना क्या है, आपको करना क्या है भाई, इसका क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करना है। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करोगे तो कॉस चौंसठ इंटू में कॉस चौंसठ कैसे आ जाएगा भाई, यहाँ पर मैं थोड़ा सा बता देता हूँ। देखिए साइन चौंसठ इंटू साइन साइन चौंसठ मैंने क्यों लिख दिया, क्योंकि मैं इसको लिख सकता हूँ वन अपॉन कॉज चौंसठ, ठीक है, वन अपॉन कॉज चौंसठ कॉज स्क्वायर हो जाएगा। और इसको कर सकता हूँ वन अपॉन साइन स्क्वायर चौंसठ, साइन साइन चौंसठ तो ये हमारा साइन स्क्वायर होगा, sine square into cos square plus बराबर कितना होता है वन। तो इस तरीके से आप लोग इसको यहाँ पर वन आंसर लगा सकते हो। हालांकि हमने जो शुरू में बताया था उसका मेथड अलग होता है, यहाँ पर विपरीत होता है इसका, देन आप इसका दो लगाते हैं, ठीक है। तो आई होप ये क्वेश्चन आपके समझ में आ गया होगा। देखिए अगला क्वेश्चन हमारे पास है one minus tan A upon one plus tan A. तो यहाँ पर टेन वन के स्थान पर लिख सकते हो टेन पैंतालीस, ठीक है, टेन पैंतालीस, तो tan A minus tan B upon one plus tan A into tan B. तो इस तरीके से हमारे पास ये फॉर्मूला बन जाएगा पैंतालीस माइनस ए का। देखते ही आपका इस तरीके से आप लगा सकते हो, बिल्कुल देखते ही इसको हल करोगे। ये क्वेश्चन देखिएगा, ये भी इंपॉर्टेंट है भाई, 2014 में क्वेश्चन आया हुआ था। देखिए एज अ रिवीजन के तौर पे बता रहे हैं आपको। Tan pi by four plus theta into tan three pi by four plus theta का मान होगा, क्या होगा भाई, माइनस का मान होगा। आइए समझते हैं कैसे होगा। Tan pi by four plus theta tan three pi by four plus theta, भाई ये जो कंडीशन होता है ये आपको पता ही है, that is one plus tan A one plus tan theta upon one minus tan theta का ये कंडीशन होता है। कैसे बताया बच्चों आपने, क्योंकि मैं बता दूं पाई बाई फोर के स्थान पे उन्होंने डायरेक्टली वन रख दिया और यहाँ पर उन्होंने क्या किया, माइनस का वन रख दिया, minus one plus tan theta upon one plus tan theta. भाई यहाँ पर क्या करोगे आप लोग, माइनस इनको कॉमन करोगे तो इसे काट दोगे। तो माय डियर फ्रेंड्स इस तरीके से यहाँ पर हमारा राइट आंसर माइनस का वन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, कॉस पैंतालीस डिग्री माइनस का ए और माइनस का साइन पैंतालीस डिग्री प्लस ए का मान हो जाएगा। आपको बताना है इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। भाई आपको फार्मूला यहाँ पर पुट कर देना है कॉज ए माइनस बी का और साइन ए प्लस बी का। मैंने फार्मूला आपको पार्ट वन में ही ऑलरेडी बता दिए हैं। तो इस तरीके से हो जाएगा cos A into cos B plus sine A into sine B minus का साइन ए प्लस बी का यहाँ पर फार्मूला लगा देंगे हम लोग। ये हो जाएगा sine A into cos B minus cos A into sine A, ठीक है। यहाँ माइनस चिन्ह है तो मैंने डायरेक्टली माइनस से गुणा कर दिया है। अब देखिएगा, आप लोग चाहो तो डायरेक्टली ऐसे ही काट सकते हो बिना इसमें यूज़ किए। चाहो तो एक बटा दो यहाँ पर साइन पैंतालीस की वैल्यू होता है, कॉस पैंतालीस की वैल्यू होता है, तो मैं यहाँ पर एक बटा दो वैल्यू भी पुट कर देता हूँ। जैसी वैल्यू को पुट करेंगे तो हमारा इससे ही कट जाएगा, इससे ही कट जाएगा, कहने का मतलब सारी वैल्यू हमारा जीरो के इक्वल हो जाएगा। तो इस तरीके से जो इसका राइट आंसर होगा वो आप ऑप्शन नंबर डी यहाँ पुट कर सकते हो, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, जीरो हो जाएगा। क्या हो जाएगा भाई? जीरो। समझे मेरे हीरो। यहाँ पर देखिए थोड़ा सा बेसिक से आपको बता रहे हैं थोड़ा सा जी। तो देखिए यहाँ पर अगला जो क्वेश्चन हमारे पास गिवन है, ये क्वेश्चन इस प्रकार से आया था, sine square pi by eight plus A upon two minus sine square pi by eight minus A by two बराबर है, ये किसके बराबर है आपको बताना है। मेरे अकॉर्डिंग ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल यहाँ पर राइट आप देख पा रहे होगे स्क्रीन पर राइट हो जाएगा। ये समझते हैं कैसे। मैं देखिए यहाँ पर जो क्वेश्चन हमारे पास गिवन था, आपको क्या करना था, आपको इसमें sine square A minus sine square B का यहाँ पर फार्मूला लगा देना था। Sine A plus B जो साइन ए माइनस बी, वो ही मैं यहाँ पर फार्मूला पुट करने वाला था। तो मैंने बच्चों यहाँ पर डायरेक्टली फार्मूला पुट कर दिया, sine A plus B sine A minus B into sine A minus B. तो बच्चों मैंने यहाँ पर sine A A plus B किया है पहले, देन ए स्क्वायर इससे ही कट जाएगा। अब साइन ए माइनस बी किया इससे ही कट जाएगा। तो जो जो हमारा कट रहा है मैंने काट दिया, तो हमारे पास बचेगा हमारे फ्रेंड्स पाई बाई फोर, ध्यान देखिएगा, pi by four into sine A, तो पाई बाई फोर का मतलब हो गया वन अपॉन अंडर टू और sine A, option number C यहाँ पर राइट हो जाएगा, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर सी होगा भाई राइट यहाँ पर। इसी टाइप के क्वेश्चंस आपके एंट्रेंस में पूछे जाते हैं बार बार। देखिए यहाँ पर अगला क्वेश्चन गिवन है, करा यदि टेन थीटा बराबर M upon M plus one और टेन फाइव बराबर M plus one upon M, तो थीटा प्लस फाइव का मान बताइएगा। देखिए क्या करना है, इसका वैल्यू आपका पाई बाई टू हो जाएगा। क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यहाँ पर पाई बाई टू आपका ऑप्शन नंबर बिल्कुल राइट होगा। अभी कैसे होगा ये समझते हैं विस्तार से। देखिए इस प्रकार के क्वेश्चन को करना क्या होता है, मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है। जैसे मान लीजिए टेन थीटा प्लस फाइव की अगर हम बात करें तो आपका क्या हो जाएगा, tan theta plus tan phi upon one minus tan into tan tan theta into tan phi. तो वही मैंने यहाँ पुट कर दिया। अब आप मान के चलिए टेन थीटा प्लस फाइव, अगर आप थीटा के स्थान पे भाई टेन थीटा के स्थान पे टेन थीटा की वैल्यू लगा रहे हो और फाइव के स्थान पे फाइव की वैल्यू लगा रहे हो, देन मान लीजिए मैंने ये वैल्यू यहाँ पर पुट कर दिया और मैंने इसका सोल्यूशन भी बच्चों कर दिया। इसकी वैल्यू बराबर किसके, इनफाइनाइट के बराबर है। क्योंकि अगर हम आपसे बात करें इनफाइनाइट क्यों आएगा, बताते हैं क्यों आएगा। देखिए थोड़ा सा, अब आप लोग चाहिए तो इससे ये काट सकते हो, इसमें एलसीएम लेने की आवश्यकता नहीं है, डायरेक्टली एलसीएम ले लो दिमाग में ही। तो यहाँ पर देखिए वन से वन आपका कट रहा है, एम स्क्वायर बच रहा है, ठीक है, और हम ऊपर की ओर देखेंगे देन हमारे पास क्या बच जाएगा, एम स्क्वायर। तो दोस्तों इस प्रकार से हमारा जो इसका राइट आंसर होगा भाई इनफाइनाइट निकल के आ रहा है, क्योंकि भाई भाई यहाँ पर इस तरीके से आप देख सकते हो बिल्कुल ईजिली वे में मैं आपको बता रहा हूँ। अब तुम चाहो तो इसका एलसीएम भी ले सकते हो, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से एलसीएम लोगे तो ये हमारा ये कट जाएगा, ऊपर बचेगा हमारे पास एम स्क्वायर, ठीक है, प्लस में रहेगा एम प्लस वन का होल स्क्वायर और डिवाइडेड बाई बचेगा one minus m square m plus one का होल स्क्वायर। अब आप स्क्वायर को खोलोगे देन हमारे पास ये इनफाइनाइट वैल्यू निकल के आ जाएगा। आपको पता होना चाहिए कि टेन इनफाइनाइट में किसका वैल्यू होता है, तो हम आपको बता दें टेन इनफाइनाइट में जो वैल्यू होता है ना वो नब्बे डिग्री का होता है। कितने का होता है, नब्बे डिग्री का। तो इस तरीके से आपका यहाँ पर डी वाला ऑप्शन बिल्कुल राइट हो जाएगा। आई होप आपके क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। अगला जो क्वेश्चन आया है बिल्कुल इसी टाइप का थोड़ा सा टिपिकल क्वेश्चन है, कहें तो इस तरीके के क्वेश्चन कभी-कभी एग्जाम में आ जाते हैं। और बच्चों ये टिपिकली क्वेश्चन है, आपको ज़्यादा सीरियस इन क्वेश्चनों को नहीं लेना है। यहाँ पर देख सकते हो स्क्रीन पर कॉज अल्फा प्लस बीटा बराबर चार बटे के पाँच, साइन अल्फा माइनस बीटा बराबर पाँच बटे के तेरह, देन अल्फा और बीटा के मान जीरो और पाई बाई के बीच हैं, तो टेन टू थीटा का मान आपको फाइंड आउट करना है। भाई इस तरीके के क्वेश्चन मैं आपको ऑलरेडी करा चुका हूँ, अगर आपको ध्यान है तो। अगर आप ध्यान से मेरी क्लास रेगुलर ले रहे हो देन मुझे पूरी उम्मीद है कि आपने इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की क्षमता है। देखिए हम बात करें cos A plus alpha plus beta की, that is four by five, इस तरीके से देख पा रहे होगे आप लोग। और हम बात करें साइन अल्फा प्लस बीटा की, कैसे निकालोगे भाई, one minus cos alpha plus beta का होल स्क्वायर। तो मैंने वही यहाँ पर फार्मूला पुट कर दिया और तीन बटे के पाँच फाइनली दोस्तों यहाँ निकल के आ गया।
साइन अल्फ़ा माइनस बीटा बराबर पाँच बटे के तेरह यहाँ पर ऑलरेडी गिवन है और आप कॉज की वैल्यू निकालोगे, बिल्कुल अल्फ़ा माइनस बीटा होगी बट तो हमारे पास अंडर वन माइनस पच्चीस बटे एक सौ उनहत्तर करोगे सॉल्व तो आपका बारह बटे के तेरह निकल के आ जाएगा। और हमें चाहिए वैल्यू टेन में पदों में, ठीक है। तो टेन अल्फ़ा प्लस बीटा बराबर तीन बटे के चार और टेन अल्फ़ा माइनस बीटा बराबर पाँच बटे के बारह। तो मैं यहाँ पर वैल्यूज़ को पुट करते हुए चलाऊँगा, देखिए ध्यान से थोड़ा सा। टेन टू थीटा के हमें वैल्यू निकालना है, तो टेन टू थीटा को मैं लिखता हूँ tan alpha plus beta plus tan alpha minus beta. तो मैंने यहाँ पर जो वैल्यू पुट किया ना, तो आप यहाँ पर देख सकते हो बिल्कुल as it form tan A plus B का फार्मूला मैंने यहाँ पर पुट कर दिया। Then tan two A, tan alpha plus beta की वैल्यू हमारे पास गिवन है, क्वेश्चन में गिवन है, ठीक है। टेन अल्फा माइनस बीटा की वैल्यू क्वेश्चन में गिवन है। जो वैल्यू हमारे पास गिवन है, मैं एज इट फॉर्म में वो वैल्यू पुट यहाँ कर दी, तीन बटे चार प्लस पाँच बटे के बारह अपॉन में वन माइनस तीन बटे चार इंटू पाँच बटे के बारह और बारह पंच बारह, ये हमारा कट जाएगा आपका इस तरीके से। और पाँच तिया के पंद्रह और इसको सॉल्व करोगे तो छप्पन बटे के तैंतीस यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? छप्पन बटे के तैंतीस, ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी वाला बिल्कुल राइट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी वाला, ठीक है। देन आप यहाँ पर इस तरीके से सॉल्व कर सकते हो। टेन चौवन को अभिव्यक्त किया जा सकता है। भाई देखिए टेन चौवन डिग्री को आप किस तरीके से लिख सकते हो, मेरे अकॉर्डिंग ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। एनडीए एग्जाम में क्वेश्चन आया था, नेशनल डिफेंस एकेडमी का जो एग्जाम होता है जिसमें क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स आते हैं, उसमें ये क्वेश्चन आया था। और UP polytechnic, Bihar polytechnic, all state में ये क्वेश्चन आया हुआ है। टेन चौवन को मैं लिख सकता हूँ टेन पैंतालीस प्लस नौ, क्योंकि बच्चों आपको पता होना चाहिए पैंतालीस डिग्री और नौ डिग्री को ऐड करोगे देन चौवन डिग्री पाओगे। तो भाई ए प्लस बी का फार्मूला लगा देंगे, टेन ए प्लस बी का फार्मूला क्या होता है, tan A plus tan B upon one minus tan A into tan B. यहाँ पुट आउट करेंगे, देन हमारे पास बच जाएगा वन प्लस टेन ए, क्योंकि टेन यहाँ पर हम बात करने वाले हैं बच्चों जी, आ, यहाँ पर जो फोर्टी फाइव की वैल्यू होती है वो वन होता है, तो इस तरीके से आपका हो जाएगा वन प्लस टेन नौ अपॉन में वन माइनस टेन नौ। अब देखिए यहाँ पर मैं टेन थीटा को लिखता हूँ कॉस नौ डिग्री साइन सॉरी साइन नौ डिग्री बटे कॉस नौ डिग्री, तो इसका आप क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करोगे देन हमारे पास कॉस नौ डिग्री, हमारे पास कॉस नौ डिग्री प्लस साइन नौ डिग्री प्लस कॉस नौ डिग्री डिवाइडेड बाई कॉस नौ डिग्री माइनस का ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी वाला हो जाएगा राइट। तो इस तरीके से आप इसको व्यक्त कर सकते हो, इसमें कोई इशूज़ वाली बात नहीं है, थोड़ा सा इजी क्वेश्चन था, बट अगर हम देखें कंपटीशन की दृष्टि से तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। Sine forty five degree sine एक सौ पाँच डिग्री प्लस कॉज एक सौ पाँच डिग्री और कॉज फोर्टी फाइव डिग्री अपॉन में seventy five plus cos seventy five का मान क्या हो जाएगा, आपको इस क्वेश्चन के लिए बताना है। भाई मैं बता दूं, मैंने इस क्वेश्चन के तरीके को क्वेश्चन को आपको बताया था, अगर याद हो तो। इसका राइट आंसर भाई क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा राइट। अब ये कैसे होगा ये समझते हैं ध्यान से। मैंने इस तरीके को क्वेश्चन आप लोगों के लिए करा दिया है, अगर आपने नहीं देखा है तो देख लीजिएगा, पार्ट वन पार्ट टू में मैंने कहीं ना कहीं क्वेश्चन कराया है। तो साइन फोर्टी फाइव साइन एक सौ पाँच प्लस कॉज एक सौ पाँच plus cos forty five degree upon में seventy five plus cos seventy five, ठीक है। अब देखिए मैं करने क्या वाला हूँ, मैं बच्चों क्या करूँगा, ज़रा ध्यान से देखिए। Sine A sine B into में साइन ए साइन, देखो भाई sine A sine B plus cos A cos B, तो ये किसका फार्मूला होता है। अगर हम बात करें कॉज ए प्लस बी तो आप क्या करोगे, तो यहाँ पर माइनस होता, मान के चलिए यहाँ पर बच्चों क्या है, माइनस होना चाहिए कहीं ना कहीं। ये फार्मूला है कॉज ए माइनस बी का, तो कॉज ए माइनस बी बराबर फार्मूला ये मैंने पुट किया है, डायरेक्टली मैं यहाँ पर एजिट पुट कर देता हूँ। चलो मैंने एजिट पुट कर दिया आपके अकॉर्डिंग, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या बचा, कॉज साठ डिग्री बच गया, ठीक है। अपॉन में क्या बचा, सेवेंटी फाइव, और यहाँ पर लिख दूंगा कॉज नब्बे माइनस थीटा, यानी कि फिफ्टी यहाँ निकल के आ जाएगा। अब आपको वैल्यू पुट कर देना है, एक बटा दो कॉज साठ की वैल्यू होता है और टू, ठीक है ना। ये कहाँ से आया, ये टॉपिक आपको समझ नहीं आता होगा ना। तो ये बच्चों डायरेक्टली मैंने इसको सॉल्व कर दिया है, पिचहत्तर डिग्री और साइन पंद्रह डिग्री, तो यहाँ पर आपको डायरेक्टली मैंने यहाँ पर सॉल्व करके बता दिया है, ठीक है। Two sine forty five degree into cos thirty degree बराबर one upon two, two one upon under two into one root तीन बटे के दो से इसे काट देंगे हम लोग, इसको कैलकुलेट कर लेंगे, तीन दूनी के छः, और बच्चों इससे ही हमारा ये भी कट जाएगा, तो one upon under root six यहाँ पर फाइनली दोस्तों निकल के आ जाएगा। कौन सा आ जाएगा, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। आइए देखिए अगले बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन हमारे पास आया हुआ है, ये क्वेश्चन हमसे कह रहा है यदि साइन अल्फा बराबर वन अपॉन टू और साइन बीटा बराबर अंडरूट तीन बटे के दो, जहां ए प्रथम पद है और बी द्वितीय पद मान में है, देन ए माइनस बी का वैल्यू बताना है। भाई मेरे अकॉर्डिंग इसका आंसर क्या हो जाएगा, नब्बे डिग्री। क्या हो जाएगा भाई, नब्बे डिग्री का मतलब माइनस का वन। कैसे, देखिए थोड़ा सा साइन अल्फा के स्थान पर जानते हो वन बाई टू का मतलब क्या होता है, दैट इज़ थर्टी डिग्री, तीस को मैं एक बार दो बटे दो कर सकता हूँ। और बीटा की मतलब होता है एक सौ बीस। और ए अल्फा और बीटा की अगर हम बात की बात करें तो भाई देखिए अल्फा की वैल्यू हमारे पास फाइनली दोस्तों ये निकल के आ गया, और बीटा की वैल्यू हमारे पास एक बटा सॉरी एक सौ बीस निकल के आ गया। अब ए माइनस बी का निकालना आपको, तो यहाँ पर मैं वैल्यू पुट कर दूंगा तीस माइनस एक सौ बीस, ठीक है। तो तीस माइनस एक सौ बीस यानी कि माइनस का नब्बे डिग्री। और देखिए जब भी एंगल होता है किसी के एंगल में साइन का एंगल हो, वो एंगल से बाहर आ जाता है तो माइनस का साइन नब्बे, ठीक है। देखिए यहाँ पर माइनस का साइन नब्बे और साइन नब्बे की वैल्यू होता है वन, तो इस तरीके से आपका यहाँ पर वन हो जाएगा, माइनस का वन, क्योंकि माइनस हमने कॉमन ले लिया था इसीलिए यहाँ पर माइनस का वन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। <clears throat> अगला क्वेश्चन देखिएगा, cot two A plus tan A का मान है, क्या मान है भाई? देखिए कैसे करोगे इस क्वेश्चन के लिए, जो मैंने कंडीशन बताया है उसी कंडीशन को अकॉर्डिंग मैं यहाँ पर सॉल्व कराता हूँ। देखिए cot two A plus tan A, cot two A को मैं लिख सकता हूँ that is cos, cos A बटे साइन ए, ठीक है। और यहाँ पर भी लिख देना कॉज ए बटे, देखिए कॉट को मैंने कॉज ए बटे साइन ए किया, टेन के लिए साइन थीटा बटे कॉस थीटा किया। इसी प्रकार से भाई आप इसका एलसीएम ले लेना। तो बच्चों मैंने यहाँ पर इसका एलसीएम ले लिया। एलसीएम लेने के पश्चात हमारे पास ये जो ऊपर आप देख रहे हो ये फार्मूला बनना है, ध्यान से देखिए ये जो फार्मूला बनना है ये बनना है कॉज ए माइनस बी का फार्मूला बनना है, ध्यान से देखोगे आप देन. तो यहाँ पर कॉज ए माइनस बी का मतलब टू ए माइनस ए, तो कॉज टू ए का मतलब हो गया भाई टू ए में से ए घटाओगे मतलब कॉज ए, तो कॉज ए बटे में रहेगा। ये ध्यान से देखिएगा ये आपका फार्मूला बन जाएगा क्या, ये कॉज ए से कॉज ए खत्म हो जाएगा, आपके पास one upon sine two A, sine two का मैं लिखता हूँ कोसेक टू ए। इस तरीके से हमारा यहाँ पर कोसेक टू ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। Option number A is the right answer, ठीक है, कोसेक टू ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा थोड़ा सा, यदि sine alpha into cos beta plus cos alpha into sine beta की वैल्यू अंडर रूट तीन बटे के दो है तथा और इतनी वैल्यू आपके पास जीरो है, दो आपके इसकी इसकी वैल्यू का मान बताना है और बताना है टेन अल्फा माइनस का टेन बीटा बराबर है, इसको भी आपको बताना है तो किसके ये बराबर है, ठीक है। देखिए साहब मैं बता दूं आपको इस टाइप का क्वेश्चन मैं आपको इम्पोर्टेंट की दृष्टि से करा रहा हूं। देखिए साइन अल्फा इंटू में कॉस बीटा बराबर cos alpha into sine beta बराबर अंडर रूट तीन बटे के दो। तो यहाँ पर बच्चों ये फार्मूला बनना है, किसका फार्मूला है यहाँ पर देख लीजिए, ओ हमारा बन जाएगा formula sine A alpha plus beta, ठीक है। तो मैं अल्फा प्लस बीटा इस तरीके से बच्चों हमारे पास A plus alpha plus beta की वैल्यू साठ निकल के आ जाएगा। क्योंकि मैं बता दूं आपके लिए अंडर रूट तीन बटे के दो ये वैल्यू होता है किसका, साठ का, तो मैंने डायरेक्टली पुट किया है, तो अल्फा प्लस बीटा बराबर हमारे पास साठ निकल के आ जाएगा। अब आप क्या करोगे, जो कंडीशन है वो यहाँ पर पुट कर दोगे। जैसी कंडीशन पुट करोगे देन अल्फा माइनस बीटा की वैल्यू नब्बे निकल के आ जाएगी। अब अल्फा माइनस बीटा की वैल्यू नब्बे आपके पास निकल के आ रहा है। समीकरण एक और दो को हल कर लीजिए। अल्फा की वैल्यू कितना आ रहा है सेवेंटी फाइव और बीटा की वैल्यू माइनस का पंद्रह निकल के आ रहा है। तो अल्फा और बीटा की दो की वैल्यू हमारे पास निकल के आ गया। अब क्या करना है, tan A alpha minus tan beta की वैल्यू को फाइंड आउट करना है। Tan alpha tan seventy five plus tan पंद्रह, देखिए टेन पैंतालीस की वैल्यू कितना होता है, दो माइनस अंडर रूट तीन प्लस टेन पंद्रह की वैल्यू होता है दो प्लस अंडर रूट तीन, अंडर रूट तीन से अंडर रूट तीन खत्म हो जाएगा और दो प्लस दो बराबर चार निकल के आ जाएगा। तो इस तरीके से अगर मैं देखूं इसका जो राइट आंसर मेरा निकल के आ रहा है वो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आ रहा है, यानी कि चार इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। आप लोग यहाँ पर देख सकते हो इसका चार बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं ऑप्शन नंबर चार, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल यहाँ पर राइट हो जाएगा, ठीक है जी। अब ये जो क्वेश्चन आया है इस टाइप का क्वेश्चन मैंने आपको ऑलरेडी करा दिया है, अगर याद है तो हमें कमेंट में बताइए, हाँ सर मैंने ये क्वेश्चन करा दिया है, इसी पार्ट में कराया है, अगर आपको याद है देन कमेंट करो इस क्वेश्चन के लिए फटाफट, मुझे पता लगना चाहिए कि आप कितने आ रहा है, ठीक है। अब देखिए मैं इसको फाइनली बताना चाहूँगा। और हाँ, आपके हमारे जो मैथ्स का बैच चल रहा है, मैथ्स रैंकर बैच, अपने परिवार के बारे में भी इसके बैच के बारे में बताइए, आपके फ्रेंड्स के बारे में शेयर कीजिए इस बैच के बारे में, ठीक है। बस ज़्यादा कुछ नहीं है, आप लोग ऐसे ही सपोर्ट बनाए रखिए। टेन थीटा बराबर अंडर रूट के अंदर three upon four minus under root three और टेन फाइव बराबर under root three upon four plus under root three हो तो टेन थीटा माइनस अल्फा की वैल्यू का मान क्या हो जाएगा, आपको फाइंड आउट करना है। ये चार ऑप्शन आपके पास गिवन थे और आपको बताना था इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। भाई इस तरीके का क्वेश्चन के लिए मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ किस प्रकार का फाउंडेशन अपनाते हैं। टेन थीटा की वैल्यू भी हमारे पास गिवन है और टेन फाइव की वैल्यू भी गिवन है, तो हमें इसका फार्मूला डायरेक्टली लगा देना है। देखिए कैसे लगाते हैं फार्मूला।
जी हम बच्चों फार्मूला आपको ऑलरेडी बता चुके हैं, अगर आपने फार्मूला वाला पार्ट नहीं देखा है तो वो देख लीजिए, पार्ट वन करके है, ठीक है। देखिए टेन थीटा माइनस फाइव बराबर tan A minus tan phi upon tan plus tan phi into tan theta, ठीक है। देन मैं यहाँ पर सारी वैल्यू पुट करने वाला हूँ। चाहे मान लीजिए थीटा माइनस फाइव है तो यहाँ पर tan theta minus tan phi upon tan one plus tan theta into tan phi. तो बच्चों वही जो हमारे पास टेन फाइव की वैल्यू ये है मान लीजिए, टेन थीटा की वैल्यू ये है मान के चलिए, तो मैं यहाँ पर टेन थीटा की वैल्यू लगा दे रहा हूँ ये वाली, और टेन फाइव की वैल्यू मैंने ये लगा दी। तो दोनों वैल्यू जैसा कि क्वेश्चन में गिवन है एज इट कंडीशन फॉर्म में मैं यहाँ पर पुट करने वाला हूँ। तो one plus under root three, ठीक है, four minus under root three into में रहेगा under root three upon four plus under root three. तो ये हमारे पास कंडीशन निकल के आ रहा है। अब देखिएगा थोड़ा सा जी, अंडर रूट के अंदर three, four plus under root three, four plus under root three. अब देखिए ये अंडर रूट थ्री और ये फोर, फोर से फोर कैंसिल हो रहा है, ध्यान से देखिएगा, फोर से फोर कैंसिल हो रहा है और four minus under root three into में रहेगा four plus under root three plus under root three into under root three. भाई under root three under root three that is called three हो जाएगा। अब देख सकते हो मैंने थ्री लिख दिया एज ए कंडीशन। और ये आपका सोलह और माइनस तीन कैसे, A square minus B square होता है फार्मूला के अकॉर्डिंग अगर हम यहाँ पर बात करें तो। भाई देखिए ए स्क्वायर का मतलब सोलह का स्क्वायर, चार के स्क्वायर करोगे तो सोलह हो जाएगा, वही मैंने यहाँ पुट कर दिया है। और माइनस तीन, ठीक है, तो तीन मतलब समझ आ रहा होगा, अंडर रूट तीन का स्क्वायर करोगे तो that is हमारा तीन ही निकल के आ जाएगा। अगर ऊपर की ओर हम देखें तो under root three into two root two, two root three हो जाएगा। देन इस तरीके से आप इसको सॉल्व कर लेना। Under root three into three का मतलब हो गया थ्री इंटू टू, मतलब तीन दूनी छः, छः बटे के तीन और सोलह माइनस तीन, सोलह में से तीन को कैलकुलेट कर लेना। देन आपका ये हो जाएगा आपका तेरह, तेरह तीन सोलह, इस तरीके से छः बटे सोलह, छः बटे सोलह का मतलब तीन बटे के आठ, ठीक है, तीन बटे आठ यहाँ पर निकल के आ रहा है आंसर। ऑप्शन में क्या होता है, कभी-कभी तीन बटे आठ भी दे देता है, तो तीन बटे आठ भी आप यहाँ लगा सकते हो, लेकिन हमारे पास ऑप्शन में जीरो दशमलव थ्री सेवन फाइव है, जीरो दशमलव थ्री सेवन फाइव। देखेंगे कौन सा ऑप्शन इसमें सेटिस्फाई कर रहा है। मेरे अकॉर्डिंग my dear friends इसमें जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, जीरो दशमलव थ्री सेवन फाइव। यहाँ पर सी वाला ऑप्शन बिल्कुल राइट हो रहा है। तो इस तरीके से आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते थे। तो आज के इस लेक्चर को यहीं एंड करते हैं और मिलते हैं फिर किसी नए चैप्टर के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। Thanks for watching.